हेलो गाइस, मैं हूँ रुबीना, neta ka kitchen में आपका स्वागत है। आज मैं आपको सर्दियों वाला मटर पुलाव गाजर डाल के बनाना बताऊंगी। चलिए इसे कैसे बनाते हैं, इसमें क्या सामान पड़ेगा देखते हैं। तो मैंने इसके लिए लिया है पुलाव वाला चावल, जिसे मैं एक घंटे के लिए अच्छे से वॉश करके पानी से भिगा दूंगी। तो चलिए इसमें क्या सामान पड़ेगा। मैंने दो किलो पुलाव वाला चावल लिया है, मैंने हरी मिर्च लिया। चलिए इसमें और क्या मसाले पड़ेंगे वो देख लेते हैं। मैं इसके लिए लूँगी मटर और मैं लूँगी गाजर और मैं लहसुन, अदरक, हरी मिर्च चॉप की हुई। मैंने गरम मसाले में तेज़पत्ता, बड़ी इलायची, जावित्री, दालचीनी, फूल, ज़ीरा, काली मिर्च, छोटी इलायची, मैंने सारे गरम मसाले ले लिए हैं। देखिए मैंने चावल फुला के रखा था, अच्छे से फूल गए हैं। अब मैं इसे बॉयल करूँगी। तो मैंने इसमें के लिए भगोने में पानी ऐड कर दिया ढेर सारा। मैंने उसमें दालचीनी, जावित्री, फूल, लौंग, बड़ी इलायची, छोटी इलायची, तेज़पत्ता, नमक ऐड करके मैं इसे बॉयल करूँगी। तो देखिए मेरा पानी अच्छे से पंद्रह मिनट में बॉयल हो गया। मैंने इसमें हरी मिर्च ऐड कर दिया। मैं इसमें भीगा हुआ चावल ऐड करूँगी, जिसे मैंने एक घंटे के लिए भिगा दिया था, और इसे अच्छे से चलाऊँगी और इसे ढक के पाँच मिनट पकाऊँगी। तो देखिए मेरा चावल अच्छे से पकना स्टार्ट हो गया है। तो मैं इसे अच्छे से पका तो मैं मटर फ्राई कर लेती हूँ। मैंने उसके लिए तेल पहले से चढ़ा दिया था, मैं उसमें प्याज ऐड कर दिया है और इसे डार्क ब्राउन करूँगी। तो देखिए मैं इसे अच्छे से चला के डार्क ब्राउन करूँगी। तो देखिए मैंने आधी प्याज निकाल लिया है। मैंने इसमें लहसुन अदरक का पेस्ट ऐड कर दिया, इसे भी अच्छे से भूंजूंगी। अब मैं इसमें मटर ऐड करूँगी और मटर को भी मसाले के साथ भूंजूंगी ताकि मटर के अंदर तक लहसुन अदरक का टेस्ट आ जाए। और इसमें मैं स्वाद अनुसार नमक ऐड करूँगी और इसे इसी तरीके से फ्राई करूँगी पाँच मिनट। अब मैं इसमें ऐड करूँगी गाजर। आपको जिस शेप में काटना हो काट लीजिए। सर्दियों में गाजर मटर डाल के मटर पुलाव बहुत अच्छा लगता है। <clears throat> तो आप भी इसी तरीके से बनाइए। देखिए मेरी मटर और गाजर अच्छे से फ्राई हो गई है। अब मैं गैस को बंद कर दूंगी। तो देखिए कितनी अच्छी फ्राई हो गई है, गल भी गई है। तो मैंने चावल को बॉयल कर लिया है और मैंने इसे छन्नी से छान लिया। इसमें मैंने कलर डाल दिया है। तो चलिए अब मैं इसे चावल और मटर को मिक्स करूंगी। तो देखिए मैंने सारे चावल को भगोने में ऐड कर दिया। मैं फ्राई की हुई मटर गाजर ऐड कर दूंगी और इसे बहुत ही अच्छे से चलाऊंगी। तो मैं सबको चला लूँगी।
आप चाहे तो परत भी लगा सकते हैं। अब मैं इसमें हरी धनिया ऐड करूँगी और इसमें मैं टमाटर भी ऐड करूँगी। मैंने ढेर सारे टमाटर ऐड कर दिए। अब मैं इसमें ब्राउन की हुई प्याज ऐड कर दी और मैं इसे अच्छे से मिक्स करूँगी। तो देखिए मेरा मटर पुलाव बन करके तैयार हो गया है। मैं इसे प्लेट में निकाल के दिखाती हूँ। तो अगर मेरे मटर पुलाव आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल Neta ka kitchen को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए। अल्लाह हाफिज़।